दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं February mahine ke वे mahatva purna तिथियों के बारे में जो लगभग हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे आप नौकरी का एग्जाम दें या फिर किसी भी परीक्षा के एग्जाम दें। तो आइए शुरू करते हैं। इसमें पहला दिवस आता है भारतीय तटरक्षक बल दिवस, यानी कि Indian coast guard day. इसकी स्थापना मुख्य रूप से जो है समुद्री सीमा है उसकी तटों की रक्षा के लिए की गई और इसकी स्थापना 1 February 1977 ईस्वी में की गई थी, इसलिए 1 February को तटरक्षक दिवस मनाया जाता है। दो February, दो February को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। इसे हम इंग्लिश में World wetland day कहते हैं। यह मुख्य रूप से पर्यावरण से संबंधित है। तीसरी महत्वपूर्ण दिवस है 4 February. 4 February को विश्व में जो श्रीलंका है ना, उनको जो है आज़ादी मिली थी। श्रीलंका की आज़ादी 4 February 1948 ईस्वी में मिली थी, इसलिए श्रीलंका दिवस मनाया जाता है। और हमारा नेक्स्ट है 4 February को ही, जिसे विश्व कैंसर दिवस के रूप में मनाया जाता है। विश्व कैंसर, आपको जानकारी के लिए बता दूं कि कैंसर से लगभग प्रत्येक वर्ष पूरे विश्व में 96 लाख से ज़्यादा लोग मारे जाते हैं। जी हाँ, 96 लाख से ज़्यादा लोग कैंसर से मारे जाते हैं और इसकी लोगों तक आप जागरूकता फैलाने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। 4 February को कैंसर दिवस लोगों में कैंसर की जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट है हमारा 6 February. 6 February को महिला जनन अंग विकृतता के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय जो है असहिष्णुता दिवस मनाया जाता है, ठीक ना। इसकी स्थापना जो है उन 2012 में हो चुकी है और 2012 से ही यह प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है 6 February को, ठीक। नेक्स्ट है हमारा 12 February और 12 February के दिन विश्व में दो महान व्यक्तियों का जन्म हुआ था, जिसे डार्विन का जन्म और अब्राहम लिंकन, दोनों का एक ही दिन में जन्म हुआ था। इसी को अब्राहम लिंकन डे और डार्विन डे दोनों कहा जाता है। 12 February 1809 ईस्वी को दोनों का जन्म हुआ था। हाँ, दोनों का जन्म देश अलग-अलग था। डार्विन का जन्म था, चार्ल्स डार्विन का, यह ब्रिटेन में हुए थे, जबकि अब्राहम लिंकन जो थे वह अमेरिका में जन्म लिए थे, लेकिन दोनों का जन्म डेट एक ही था, 1809, ठीक, 12 February 1809। अब हमारा 13 February, 13 February को आता है रेडियो दिवस, जिसे यूनेस्को ने 2011 में मान्यता दे दी और 2013 में यूनो जो अंतर्राष्ट्रीय संघ है हमारा संयुक्त राष्ट्र संघ, उसने मान्यता दे दी। और 14 February आप में से सबको मालूम होगा, 14 February Valentine day, ठीक ना, इसके बारे में हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे। उसके बाद आता है हमारा 18 February ताजमहल महोत्सव, जो कि यूपी सरकार द्वारा चलाया जाता है। उसके बाद 19 February को छत्रपति शिवाजी दिवस, छत्रपति शिवाजी दिवस मनाया जाता है। मुख्य रूप से यह पूरे भारत में ही होता है, लेकिन मुख्य रूप से यह महाराष्ट्र में मनाया जाता है। उसके बाद आता है हमारा 21 फरवरी। 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है, अपनी मातृभाषा को बचाए रखने के लिए। 24 फरवरी, 24 फरवरी को Kendriya utpadan shulk Divas और सीमा शुल्क दिवस मनाया जाता है, ताकि लोगों में इन सब शुल्कों को लेकर जागरूकता पैदा हो, ठीक ना। उसके बाद आता है हमारा 27 फरवरी। 27 फरवरी को Ravidas jayanti और 28 फरवरी को मनाया जाता है Rashtriy vigyan Divas, यानी कि National science day. बच्चों और हमारे देश के प्रत्येक नागरिक को साइंस के जो है उनके साइंस के अकॉर्डिंग सिखाने और उनसे रूबरू कराने को यह दिवस मनाया जाता है। और यहाँ तक कि मैं जानकारी के लिए बता दूं कि पूरे एशिया में सबसे पहले नोबेल पुरस्कार साइंस के ही लोगों को मिला था, जो कि सी वी रमन थे। Thank you. हाँ, यहाँ मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा, जो सी वी रमन थे ना, वे रमन प्रभाव का खोज किए थे, ठीक ना, जिसके कारण उन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया। भारत में सबसे पहले, बल्कि पूरे एशिया में सबसे पहले इन्हें ही दिया गया था, जो कि हमारे देश भारत के थे, ठीक ना। रमन प्रभाव, रमन इफेक्ट बोलते हैं, उन्होंने खोज की थी, जिसके कारण उन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया था पूरे एशिया में, पूरे भारत में सबसे पहले। विश्व में कोई और थे, लेकिन भारत और एशिया में सबसे पहले नाम आता है सी वी रमन जी का, ठीक। तो फिर मिलेंगे हम एक नेक्स्ट वीडियो के साथ और मज़ेदार इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय। पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए और अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, क्योंकि जान है तो जहान है। धन्यवाद।